नमस्कार किसान साथियों, आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल kisan guide में। किसान साथियों, जैसा कि आज ये समय 28 नवंबर हो चुका है, तो जो गेहूं की अगेती बिजाई थी उसका टाइम समाप्त हो चुका है और अब ये जो समय चल रहा है वो गेहूं की पछेती बिजाई का है। तो हम आप लोगों के लिए गेहूं की कुछ ऐसी टॉप वैरायटी, ऐसी पांच टॉप वैरायटी को लेके आए हैं जिनकी हम बिजाई है पिछेती के रूप में कर सकते हैं। इस क्रम में हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले नंबर पर लेते हैं DBW 90 variety। किसान साथियों, ये DBW 90 variety बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इसका जो पकने का समय है वो एक सौ इक्कीस से लेकर एक सौ बाईस दिन का ले लेती है। इसकी जो पैदावार है वो तेईस से लेकर पच्चीस कुंटल तक हो जाती है और इसकी जो हम बिजाई है वो बीस या पच्चीस दिसंबर तक कर सकते हैं। किसान साथियों, इसकी जो हाइट होती है वो लगभग अट्ठानवे सेंटीमीटर तक हो जाती है और ये सभी राज्यों में हम इसका पैदावार ले सकते हैं, इसकी बिजाई कर सकते हैं। ये जो रेस्ट होता है, इसके अलावा करनाल बंट है, इन सभी बीमारियों से बहुत दूर होती है। जो बिजाई है वो हम पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और झारखंड जैसे सभी राज्यों में कर सकते हैं। किसान साथियों, ध्यान देने की एक बात है कि जब भी हम कोई भी वैरायटी है उसकी पिछेती बिजाई करें तो हमें जो बीज मात्रा है वो थोड़ी ज़्यादा लेनी होती है, क्योंकि इसमें ठंड ज़्यादा थोड़ी ज़्यादा हो जाती है और इसलिए जमाव में थोड़ा फ़र्क होता है। इसलिए हम इसकी जो बीज मात्रा लेंगे वो पचास से लेके पचपन किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेंगे। किसान साथियों, ये एक वैरायटी जो है ये सभी प्रकार की मिट्टी में उपयुक्त है और इसके लगभग चालीस किलो की जो दर है, जो मूल्य है वो लगभग ग्यारह सौ बीस रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक मार्केट में उपलब्ध है। किसान साथियों, दूसरे नंबर पर जो वैरायटी आती है वो shriram super303। किसान साथियों, ये वैरायटी एक ऐसी वैरायटी है, अगर इसकी हम अगेती बिजाई करते हैं तब तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देती ही देती है। इसके अलावा ये पिछेती बिजाई में बढ़िया रिजल्ट देती है। इसकी जो बिजाई है हम पंद्रह दिसंबर तक कर सकते हैं और इसके जो पौधे की ऊंचाई होती है वो नब्बे से लेकर पचानवे सेंटीमीटर तक हो जाती है। और ये जो पकने में समय लेती है वो लगभग एक सौ बीस से लेकर एक सौ तीस दिन का समय लेती है और इसका जो उत्पादन है वो अट्ठाईस से लेकर उनतीस कुंटल तक ये उत्पादन दे देती है। लेकिन जब जहाँ हम इसकी अगर अगेती बिजाई करते हैं तो ये उत्पादन करीब तीस से लेकर बत्तीस कुंटल प्रति एकड़ तक हो जाता है। किसान साथियों, इसके जो चालीस किलो बैग की जो कीमत है वो लगभग सोलह सौ लेके अठारह सौ रुपये तक है। किसान साथियों, तीसरे नंबर पर जो वैरायटी आती है, पिछेती वैरायटी आती है, वो है DBW316। किसान साथियों, ये जो वैरायटी है ये लोगों के मध्य करण प्रेमा के नाम से भी जानी जाती है। ये एक ऐसी वैरायटी है जो गर्मी सहन करने में काफ़ी बेहतर है, क्योंकि जो भी लेट वैरायटी है उसे थोड़ा पकने में थोड़ा देर लगती है। तो उस समय जब मार्च के महीने में काफ़ी हवाएं चलती हैं या गर्म हवाएं चलती हैं, गर्मी का मौसम होता है, तो उस समय इस पर कोई प्रभाव उस गर्मी का नहीं पड़ता है।
ये बुवाई, किसकी बुवाई हमें करीब बीस दिसंबर तक कर लेनी चाहिए और ये पकने में करीब एक से पंद्रह से लेकर एक से बीस दिन का समय ले लेती है। ये उत्पादन देने में बेहतर variety है और ये उत्पादन इसका करीब पच्चीस से लेकर छब्बीस कुंटल प्रति एकड़ तक निकल आता है। ये रस्ट के प्रति काफ़ी सहनशील variety है, तो इसे एक बढ़िया variety जानेंगे। किसान साथियों, चौथे नंबर पर हम लेते हैं PBW373। किसान साथियों, ये भी पिछेती बिजाई के लिए बहुत ही अच्छी variety है। इसमें जो पौधे की ऊंचाई होती है वो बानवे से लेकर लगभग चौरानवे सेंटीमीटर तक हो जाती है और इसका उत्पादन करीब बाईस से लेकर छब्बीस कुंटल तक हम प्राप्त कर सकते हैं। इसकी बिजाई हमें अठारह दिसंबर तक कर लेनी चाहिए और इसके लगभग चालीस किलोग्राम बैग की कीमत चौदह सौ रुपये से लेकर साढ़े चौदह सौ रुपये तक होती है। किसान साथियों, वो जो सबसे लास्ट की variety है, नंबर पाँच पे आती है, वो है WH1124। ये भी एक बेहतर variety है जिसे हम पिछेती बुजाई के लिए रख सकते हैं। इसमें पकने में करीब एक से बीस दिन का समय लगता है और इसकी बिजाई हमें पंद्रह से पच्चीस दिसंबर के मध्य कर देनी चाहिए। इसके बाद हमें इसकी बिजाई नहीं करनी है। किसान साथियों, ये पैदावार करीब चौबीस से लेकर अट्ठाईस कुंटल तक देती है। ये जो variety है, इसके जो पौधे की ऊंचाई होती है, हाइट होती है, वो पचानवे से लेकर एक से एक सेंटीमीटर तक होती है और इस variety के जो चालीस किलोग्राम बैग की कीमत वो करीब बारह सौ रुपये से लेकर तेरह सौ रुपये तक मार्केट में उपलब्ध है। किसान साथियों, एक बात ध्यान योग्य बात यह है कि अगर आप किसी भी गेहूं की लेट बिजाई कर रहे हैं तो हमें बीज मात्रा जो है वो पचास किलो से लेकर पचपन किलो प्रति एकड़ तक लेनी है, क्योंकि इस समय जो जर्मिनेशन होता है पहले की अपेक्षा कम होता है, जर्मिनेशन प्रभावित होता है, तो यहाँ पर ये एक ध्यान योग्य बात है। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं। आपके कोई भी क्वेश्चन हो हमें कमेंट करें, हमारे इस वीडियो को लाइक करें और लोगों के बीच शेयर करें और जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसे सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।